हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में। मैं अथर्व, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं the all new Hyundai i20 facelift के बारे में। मतलब यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं ना तो ये है इसका i20 का सबसे टॉप एंड वेरिएंट जो है i20 Asta optional. इसमें अभी आपको और वेरिएंट्स मिलना चालू है, मतलब जैसे कि एरा वेरिएंट जो पहले नहीं आता था वो अब मिलना चालू है। एरा मैग्ना स्पोर्ट्स एस्टा और एस्टा ऑप्शनल, ये एस्टा ऑप्शनल है। और इसमें कई सारी सेफ्टी के बारे में चेंजेस कर दिए, डिज़ाइन में काफ़ी चेंजेस कर दिए हैं और जो भी है इस वीडियो में आपको आज मैं आपको बताऊंगा। तो और जो स्पोर्ट्स वेरिएंट है ना उसके बारे में भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये स्पोर्ट्स वेरिएंट है, इसका भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। तो अगर आपको जो स्पोर्ट्स वेरिएंट का अगर WalkAround देखना है तो मैं आई बटन में डाल दूंगा, तो अगर मैंने अपलोड की होगी तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इसका स्पोर्ट्स वेरिएंट है और ये इसका एस्टा ऑप्शनल वेरिएंट। आज हम देखने वाले इसका एस्टा ऑप्शनल वेरिएंट जो है इसका सबसे टॉप एंड वेरिएंट, और इसकी जो प्राइस है वो करीबन है 11 लाख की एक्स शोरूम, और जो ऑन रोड प्राइस आती है करीबन ऑन रोड आपको मुंबई में पड़ेगी। और सबसे बड़ा चेंज क्या है कि इसमें अभी आपको जो टर्बो इंजन आता था नॉर्मल i20 और एन लाइन में, वो अब आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ आपको दिया जाएगा एक 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन जो पहले से ही आता था, सेम इंजन 86 bhp वाला, जिसकी माइलेज काफ़ी अच्छी है। पर अभी आपको डीजल और टर्बो पेट्रोल दोनों इसमें से डिसकंटिन्यू कंपनी ने कर दिए। जो अभी i20 का एन लाइन का फेसलिफ्ट आएगा उसमें वो टर्बो उसी के लिए अब रख देंगे। तो अब यहाँ पे क्या चेंजेस है वो आपको बता देता हूँ। तो पहली बात तो डिज़ाइन में ही आप देख सकते हैं कितना चेंज है। जहाँ पे यहाँ पे आपको ग्रिल के ऊपर अभी Hyundai का लोगो मिलता है। ग्रिल काफ़ी अच्छी सी रीडिज़ाइन इन्होंने कर दी है। और अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं तो हेडलैम्प्स का यहाँ पे आपको पहले प्रोजेक्टर टाइप्स के आते थे, अब तो यहाँ पे आपको पूरे एलईडी काइंड ऑफ रिफ्लेक्टर्स ही दिख रहे हैं। और यहाँ पे आपको ये एलईडी डीआरएल्स दी जाती है और ये इसके इंडिकेटर्स है। यहाँ पे आपको नीचे के वेरिएंट्स में यहाँ पे डीआरएल्स मिलती है, पर ऊपर के वेरिएंट्स में अभी भी आपको यहाँ पे ही डीआरएल्स दी जाती है। एयरवेंट दिया गया है, मतलब अच्छी ब्रीथ करने के लिए। और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं बम्पर में थोड़ा चेंज यहाँ पे आपको कंपनी ने दिया है। सेफ्टी के मामले में क्या कह रहा था कि अभी आपको किसी भी वेरिएंट में आप जाओगे i20 के तो आपको जस्ट लाइक एक्स्टर छः एयरबैग्स अब कंपनी ने स्टैंडर्ड कर दिए हैं। तो अभी आप कौन सा भी वेरिएंट लो आपको छः एयरबैग्स ज़रूर मिलेंगे। अब चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल पे और देखते हैं क्या चेंज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एलॉय व्हील की डिज़ाइन है पूरी तरह चेंज कर दी है कंपनी ने। लॉक अनलॉक करने पे इसके ओ आर से वो भी अफोल्ड अनफोल्ड होते हैं। अब सिर्फ क्या है ना कि इग्निशन चालू है इसलिए वो अब बंद नहीं होंगे। तो एक बात है, यहाँ पे आपको दिए गए हैं नए 16 इंचेस के एलॉय व्हील्स जिसकी डिज़ाइन आप देख सकते हैं कैसी है। आगे आपको दिए गए डिस्क ब्रेक, जो एग्जैक्ट साइज़ है वो है One ninety five fifty five R sixteen जो स्पेयर टायर है वो एक साइज़ कम मिलता है। यहाँ पे आपको दिए गए हैं क्रोम डोर हैंडल, जहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में मतलब पैसेंजर साइड पे अभी भी रिक्वेस्ट सेंसर कंपनी नहीं देती। ऊपर आपको दिए गए शार्क फिन एंटीना, यहाँ पे आपको दिया गया है सनरूफ जो एस्टा वेरिएंट में भी आएगा। एस्टा ऑप्शनल वेरिएंट में क्या एक रिजर्व फीचर है वो है इसकी 10 इंच की टच स्क्रीन, जो आपको सिर्फ एस्टा ऑप्शनल में मिलेगी। आपको एस्टा में भी अभी 8 इंच की टच स्क्रीन ही दी जाएगी। यहाँ पे 37 लीटर्स का फ्यूल टैंक, जो यहाँ पे देखिए गाड़ी अनलॉक मतलब होती है तो ये आप बाहर से ही इस तरह ओपन कर सकते हैं। 37 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ ये गाड़ी आती है। पीछे आपको दिए गए ड्रम ब्रेक्स, तो आपको यहाँ पे ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स इसमें टॉप एंड वेरिएंट में नहीं मिलेगी, वो सिर्फ आपको एन लाइन वेरिएंट में दी गई है। तो यहाँ पे देखिए ये सिल्वर फिनिश जो आई ट्वेंटी में ही आती है, मतलब ऐसी कुछ, तो वो पूरी है, वो स्पोर्ट्स वेरिएंट में भी आती है, इस वेरिएंट में भी आपको ऑफ कोर्स दी जाएगी। जेड शेप आप देख सकते हैं एलईडी लाइट्स का, वो अभी भी बरकरार है। यहाँ पे आपको दिए गए इसके इंडिकेटर्स, आई ट्वेंटी की बैजिंग, एस्टा की बैजिंग, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब एस्टा ऑप्शनल में भी एस्टा की ही बैजिंग लिख के देते हैं। और यहाँ पे आप देखिए ये पूरा ब्लैक पार्ट कर दिया है नीचे का, तो यहाँ पे ये थोड़ा रीडिज़ाइन किया है, काफ़ी स्पोर्टी लुक देता है। कैमरा आता है, दो पार्किंग सेंसर्स है, चार नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लुक सेम है, जो आपको पसंद आएगी या नहीं आएगी वो आप पे ही है, मतलब पोलराइजिंग लुक मैं कह सकता हूँ। और यहाँ पे आपको इसकी रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, मुझे तो वाकई में काफ़ी पसंद आता है ये, स्पेशली ये रेड कलर तो वाकई में काफ़ी खूबसूरत दिखता है। बूट स्पेस सेम है जितना था पहले, I guess around 311 litres का। यहाँ पे आपको बोस का साउंड स्पीकर मिलता है, यहाँ पे देखिए इसका सब वूफर यहाँ पे आपको मिलता है। ये सिर्फ आपको एस्टा ऑप्शनल में ही कंपनी देती है, नहीं एस्टा में भी मिलता है ये। और यहाँ पे आपको जो स्पेयर व्हील है वो एक साइज़ कम मिलता है, one eighty five sixty five R fifteen, तो आर फिफ्टीन साइज़ का है। पार्सल शेल्फ मिलती है। यहाँ पे आपको डिफॉगर्स, वाइपर्स सब कुछ यहाँ पे कंपनी ने दे दिया है, तो उसकी कोई चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। स्पेस की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको दिया जाता है डुअल टोन इंटीरियर। स्पेस काफ़ी अच्छा है, मतलब स्पेस के मामले में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो एक सबसे बड़ा एक चेंज मुझे क्या लगा कि यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट में भी तीन हेडरेस्ट मिलते थे, पर अब सिर्फ दो है। तीन सीट बेल्ट ज़रूर है पर आपको तीन हेडरेस्ट नहीं मिलते। ये एडजस्टेबल है पर आपको तीन हेडरेस्ट नहीं मिलते, सिर्फ दो दिए गए हैं, तीन आ, सीट बेल्ट ज़रूर मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं डुअल टोन, यहाँ पे आपको आई ट्वेंटी की बैजिंग मिलती है और ये डुअल टोन कर दिया है तो वो एक काफ़ी अच्छी बात है, अच्छा दिखता भी है। और यहाँ पे आपको सेमी लेदराइट सीट्स मिलती है, मतलब लेदर प्लस फैब्रिक की सीट्स यहाँ पे आपको कंपनी देती है। आर्मरेस्ट आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे आपको यूएसबी का पोर्ट दिया गया है, एसी वेंट्स है वो भी वाइट फिनिश में मिलते हैं और बोस स्पीकर्स के यहाँ पे आपको ब्रांडिंग दी जाती है। अब चलते हैं आगे और आगे क्या-क्या मिलता है वो देख लेते हैं।
तो अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया मतलब सिर्फ आपको ड्राइवर साइड पे ही दिया जाता है और यहाँ पे आपको ऑटो की बैजिंग मिलती है क्योंकि ये आईवीटी वाला वेरिएंट है। सनरूफ आप देख सकते हैं और ऐसा कुछ इसका इंटीरियर पूरा आप देख सकते हैं कितना कैसा क्या है। तो यहाँ पे आप इंटीरियर देख सकते हैं, ये भी डुअल टोन में ही फिनिश कर दिया है। और यहाँ पे आपको जो आई ट्वेंटी सॉरी क्रेटा का स्टीयरिंग है वही से मतलब वही सेम यहाँ पे उठा के लगा दिया है। हाइट एडजस्टेबल सीट्स आती है, यहाँ पे देखिए लेदर और फैब्रिक की दोनों टाइप की सीट्स आती है, मतलब मिक्स फुल लेदर नहीं है, यहाँ पे आपको फैब्रिक है, यहाँ पे आपको लेदर है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, आर्मरेस्ट है, हाइट एडजस्टेबल सीट है। और यहाँ पे आपको ये टॉप एंड वेरिएंट है ना, तो मैं आपको यहाँ पे सब इसके फीचर्स बता देता हूँ। तो यहाँ पे इस वेरिएंट में आपको यहाँ पे स्टिचिंग भी दी गई है, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं सॉफ्ट टच दिया गया है स्टिचिंग के साथ। ऑल फोर पावर विंडोज़ और सब ओ आर एम के कंट्रोल्स, बोस के स्पीकर्स, सब वूफर और दो ट्वीटर्स, मतलब सेवन स्पीकर का सिस्टम इसमें अब आपको दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं पूरा इंटीरियर कुछ इसका ऐसा दिखता है। स्टीयरिंग व्हील में भी आपको यहाँ पे देखिए क्रूज कंट्रोल दिया गया है, यहाँ पे आपको मिलता है इसमें ये इसका मोड चेंज करने के लिए ऑटो हेडलैम्प्स आते हैं कंपनी से, मतलब ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, वाइपर्स और डिजिटल क्लस्टर। और अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन भी मिलता है। ड्राइव मोड सब मिलते हैं यहाँ पे देखिए, स्पोर्ट और नॉर्मल दो ड्राइविंग मोड मिलते हैं। अब इसमें टी पी एम एस भी आपको सेफ्टी के लिए दिया है, क्रूज कंट्रोल है और यहाँ पे आप देखिए ट्रैक्शन कंट्रोल करने का प्रॉपर एक बटन आपको यहाँ पे दिया जाता है। स्टीयरिंग आपको लेदर रैपिंग के साथ मिलता है। और यहाँ पे आपको इसका डे नाइट वाला I R V M जो मैनुअल है, और यहाँ पे आपको कनेक्टेड कार के यहाँ पे आपको बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं तो ये टेन इंच की टच स्क्रीन है जिसमें वायर्ड ही एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले चलता है, इसमें वायरलेस नहीं आता। और स्पोर्ट्स में आपको wireless Android Auto Apple CarPlay दिया गया है। Auto A C, wireless charger, type C port, twelve V port, U S B port, सब कुछ एक ही एक ही जगह पे दिया गया है। यहाँ पे देखिए वायरलेस, मतलब ये वायरलेस फ़ोन रखने के लिए type C, twelve V, U S B, तो सब कुछ एक ही जगह पे आपको मिलता है। पीछे एक टाइप ए पोर्ट मिलता है। ये इसका सी वी टी वाला गियर बॉक्स, ये मैनुअल हैंड ब्रेक, ये इसका स्लाइडिंग आर्मरेस्ट जो स्पोर्ट्स में नहीं आता। छः एयरबैग्स इसमें मिलते हैं, एक दो नया Hyundai का लोगो जो मैट फिनिश में है, और पिलर्स में दो और स्वीट सीट्स में दो, तो वैसे आपको छः एयरबैग्स कंपनी देती है। और यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं चिल्ड ग्लव बॉक्स इसमें आपको दिया जाता है। और यहाँ पे आपको मिलता है इसका सनग्लास होल्डर और ये इसके कैबिन लाइट। लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे दिया गया इसका मिरर, सामने आपको दिया गया इसका टिकट होल्डर और यहाँ पे आपको मिलता है इसमें इतना कुछ इसका सनरूफ। अभी हम खोलने रहे क्योंकि इसमें पानी है ना इसलिए, पर इतना कुछ इसका सनरूफ मिलता है जो हैचबैक में आप देख सकते हैं इतना ही आता है, मतलब इसमें पैनोरामिक थोड़ी ना आएगा। तो वो एक बात हुई। और आपको क्या बताना चाहता था, ऑल इन ऑल काफ़ी अच्छा ये यूज़ करने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और अगर आप देख रहे हैं ना काफ़ी प्रीमियम लगता है, सिर्फ इसमें टर्बो इंजन नहीं आएगा अब, और डीजल भी अब डिसकंटिन्यू कर दिया है कंपनी ने, तो डीजल वरना से भी हट गया तो इसमें क्या ही आएगा, तो वो सब अभी बंद है, मतलब आप देख सकते हैं। बोस का speaker system, connected car tag, ten inch की टच स्क्रीन जो सिर्फ इसी वेरिएंट में आएगी। दो आपको यहाँ पे टी पी एम एस भी दिया गया है, अभी शिपिंग मोड पे है पर टी पी एम एस इसमें आता है तो वो भी स्टैंडर्ड कर दिया है कंपनी ने, छः एयरबैग्स के साथ ई एस सी भी स्टैंडर्ड कर दिया है। तो अगर आप देख रहे हैं ना तो काफ़ी अच्छा है, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी दिखती है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा है। और ऑल इन ऑल आपको बलेनो के लिए टक्कर की गाड़ी तो है ही, मतलब दिखने में आई ट्वेंटी सिक्स और खूबसूरत कौन सी भी गाड़ी नहीं दिखती हैचबैक्स, प्रीमियम हैचबैक्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ। तो यही थी इसकी वीडियो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। And thank you so much for watching.